मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज सहारनपुर दौरे पर पहुंचे। इस दौरान सीएम योगी का बीजेपी के कई नेताओं ने स्वागत किया, जिसके बाद सीएम योगी ने मां शाकंभरी विश्वविद्यालय का दौरा कर विकास कार्यों की जानकारी ली। इसके अलावा सीएम योगी ने बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक भी की। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने सर्किट हाउस में मंडलीय समीक्षा बैठक की।
130 करोड़ लोगों को इस मिशन से जोड़ेंगे और जब 130 करोड़ लोग जुड़ गए भारत को सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र, शक्तिशाली राष्ट्र बनने से कोई नहीं।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में मेक इंडिया नंबर 1 मिशन की शुरुआत की। इस दौरान उन्होंने कहा, देश का हर नागरिक भारत को दुनिया में नंबर 1 बनाना चाहता है और इस सपने को सच करने के लिए इस मिशन की शुरुआत की जा रही है। उन्होंने देश के 130 करोड़ लोगों को जोड़ने की बात कहते हुए कहा कि अच्छी और मुफ्त शिक्षा, मुफ्त इलाज, हर युवा को नौकरी, महिलाओं को सम्मान और किसानों की खुशहाली के लिए काम करना होगा।
आज हम सब लोग प्रण लेते हैं कि जब तक भारत को दुनिया का नंबर 1 देश नहीं बनाएंगे, हम सोएंगे नहीं, खाएंगे, चैन से नहीं रहने वाले। तब तक हम चैन से नहीं रहेंगे जब तक हम भारत को दुनिया का नंबर 1 देश नहीं बनाने। मैं पूरे देश में जाऊंगा, पूरे देश के कोने कोने में जाऊंगा, लोगों को जोड़ूंगा और 130 करोड़ लोगों का अलायंस बनाएंगे। 130 करोड़ लोगों को इस मिशन से जोड़ेंगे और जब 130 करोड़ लोग जुड़ गए तो भारत को सर्वश्रेष्ठ राष्ट्र, शक्तिशाली राष्ट्र बनने से कोई नहीं रोक सकता। भारत माता की, इनकलाब, वंदे, जय हिंद, जय हिंद।
चंदन उगाएंगे तो चोर आएंगे, बेच नहीं सकते। ये सोचकर आप चिंतित हो क्या? अगर 130 करोड़ में चंदन उगाने वाले आपको सिखाएं तो देरी क्यों? फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।
भारतीय जनता पार्टी के केंद्रीय संसदीय बोर्ड और चुनाव समिति का गठन हो गया, जिसमें संसदीय बोर्ड से नितिन गडकरी को हटा दिया गया। वहीं बीएस येदियुरप्पा, सर्बानंद सोनोवाल, के लक्ष्मण को पार्टी के संसदीय बोर्ड में शामिल किया गया है। वहीं पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की अध्यक्षता वाले बोर्ड में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी होंगे। सीएम योगी आदित्यनाथ के बुलडोजर की धूम अब अमेरिका में भी देखने को मिली। अमेरिका में तिरंगा यात्रा के दौरान बुलडोजर पर सीएम योगी के पोस्टर देखे गए। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर न्यूजर्सी में भारतीय मूल के लोगों ने बुलडोजर यात्रा निकाली। इसके साथ ही सीएम योगी और बुलडोजर बाबा जिंदाबाद के नारों से गूंज उठा न्यूजर्सी। समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान पर FIR दर्ज हो गई है। इसके अलावा अन्य 5 अज्ञात लोगों पर भी FIR दर्ज हो गई है। आपको बता दें, आजम खान पर गवाहों को धमकाने के आरोप में मुकदमा दर्ज किया गया है।
चंदौली में किसान दिवस पर हंगामा देखने को मिला। कलेक्ट्रेट में आयोजित किसान दिवस पर हंगामा करते हुए आक्रोशित किसानों ने किसान दिवस का बहिष्कार किया। इस दौरान किसानों ने जमकर नारेबाजी भी की। आपको बता दें कि किसान कम बारिश होने से परेशान हैं, वहीं डीएम द्वारा समय नहीं देने से भी नाराज हैं।
किसान दिवस का बहिष्कार करते हैं।
पंजाब के जेल मंत्री हरजोत सिंह बैंस ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा कि मुख्तार अंसारी को रोपड़ जेल में रखने के दौरान पूरा सरकारी तंत्र नतमस्तक हो गया था। जेल के अंदर मुख्तार अंसारी को वीवीआईपी ट्रीटमेंट दिया जाता था और वो जेल में कम, ऑफिसर्स क्वार्टर्स में ज्यादा रहता था। इस मामले को लेकर जल्दी बड़ी कार्रवाई की जाएगी। पंजाब के जेल मंत्री बैंस ने कहा कि पूरी रिपोर्ट सीएम भगवंत मान को सौंप दी गई है और भगवंत मान ने एक हाई लेवल कमेटी भी बना दी है जो मुख्तार को वीवीआईपी ट्रीटमेंट देने के मामले में तमाम पहलुओं की जांच कर रही है।
ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੱਸਣਗੇ। ਮੁਖਤਾਰ ਅੰਸਾਰੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੀ ਆਲਰੇਡੀ ਮੈਂ ਜਿਵੇਂ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਉਹ ਫਾਈਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਹੈ ਤੇ ਸੀਐਮ ਸਾਹਿਬ ਉਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਹਾਈ ਲੈਵਲ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾ ਚੁੱਕੇ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਐਕਸ਼ਨ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਦਾ ਐਕਸ਼ਨ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਉਸ ਤੇ ਮਿਲੂਗਾ ਜੀ। ਤੇ ਇਨਫ ਐਵੀਡੈਂਸ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਇੱਕ ਤੰਤਰ, ਜੋ ਮੈਂ ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ 'ਚ ਬੋਲਿਆ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਤੱਥ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਆ, ਉਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਉਹ ਤੱਥ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਾਂਗੇ ਤੇ ਵਿਦ ਇਨਫ ਐਵੀਡੈਂਸ।
नोएडा की ग्रैंड ओमेक्स सोसाइटी में हुई बदसलूकी के आरोपी श्रीकांत त्यागी की जमानत याचिका खारिज कर दी। सूरजपुर कोर्ट ने श्रीकांत त्यागी की जमानत याचिका को रद्द कर दिया है। वहीं बाद में सोसाइटी में बवाल करने वाले 6 आरोपियों को बेल मिल गई है।
हमारे द्वारा करीब 3 या 4 मुलजिमों की दाखिल की, जिसमें उनके ऊपर जो एलिगेशंस लगाए गए थे पुलिस के द्वारा 420, 419, 482 और 216, जिसमें है कि मुलजिम को शरण देना। संबंधित सेक्शंस में माननीय हमारी मजिस्ट्रेट नुपुर श्रीवास्तव जी द्वारा जमानत दे दी गई है और आगे जो होगा उसे देखा जाएगा।
तो श्रीकांत त्यागी के 419 420 वाले में क्या?
श्रीकांत त्यागी जी के विषय में मैं आपको बता दूं, श्रीकांत त्यागी की जो जमानत थी लोअर कोर्ट द्वारा खारिज कर दी गई है और अब सेशन में दाखिल की जाएगी।
सियाचिन ग्लेशियर में गायब होने के 38 साल बाद लांस नायक चंद्रशेखर का पार्थिव शरीर उनके घर हल्द्वानी पहुंचा। चंद्रशेखर का पार्थिव शरीर हल्द्वानी पहुंचते ही वहां लोग भारी संख्या में इकट्ठा हो गए। वहीं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने भी शहीद के घर पहुंचकर श्रद्धांजलि अर्पित की।
चंदन उगाएंगे तो चोर आएंगे, बेच नहीं सकते। ये सोचकर आप चिंतित हो क्या? अगर 130 करोड़ में चंदन उगाने वाले आपको सिखाएं तो देरी क्यों? फ्रीडम ऐप को अभी डाउनलोड करें।